Hello friends, मेरा नाम है अक्षय और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Jio Fiber के कनेक्शन को, Jio Fiber के जो राउटर है उसको आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं hikvision के CCTV camera setup के साथ, जिससे आप अपने मोबाइल फ़ोन पर CCTV कैमरास को देख पाएंगे। तो चलिए इसको कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों यहाँ पर जो अभी फ़िलहाल आप देख रहे हैं वो है टीवी स्क्रीन पर एचडीएमआई के थ्रू, बट Jio का जो बॉक्स आपको मिला होगा उस बॉक्स में आपको एक लेन केबल का छोटा सा टुकड़ा ज़रूर मिला होगा। तो आपको क्या करना है, उसका एक एंड दोस्तों आपको आपके DVR में लगा देना है, cctv के DVR में लगा देना है। देख लीजिए मैं वही केबल यूज़ कर रहा हूँ, प्रूफ भी आपको बता रहा हूँ। और जो इसका दूसरा वाला जो एंड है, जो मेरे अभी फ़िलहाल हाथ में है, इस एंड को आपको Jio का जो आपका राउटर है उसके पीछे किसी भी एक पोर्ट में वहाँ पर आपको इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट करते ही दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर कनेक्टिविटी की यहाँ पर कुछ इस तरह से लाइट जलने लग जाएगी। और यहाँ अगर आप DVR में देख पा रहे होंगे ब्लू कलर की लाइट यहाँ पर ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाती है। It means क्या कि जो आपका DVR है वो नेटवर्क को ले चुका है। अब आगे की प्रोसेस मैं आपको जल्दी दिखा देता हूँ। पहले आप देख लीजिए मैंने वही केबल यूज़ की है, किसी भी तरह का यहाँ पर आ, मैं आपको कुछ अलग चीज़ नहीं करके बता रहा हूँ। तो कनेक्टिविटी तो इस्टेब्लिश हो गई है। अब यहाँ पर दोस्तों जो आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें आपको आपके CCTV camera के सेटअप के सॉफ्टवेयर में मेनू पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने जो भी आईडी पासवर्ड सेट करा हो मेनू पर आप आ जाइए। फिर उसके बाद कॉन्फ़िगर आपको दिख रहा होगा, कॉन्फ़िगरेशन। कॉन्फ़िगरेशन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों सेकेंड ऑप्शन आपको जनरल के नीचे मिलेगा नेटवर्क का। मैं दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर DHCP जो ऑप्शन आपको दिख रहा है आपको उसको इनेबल कर देना है। उसके साथ ही साथ आपको नीचे DNS भी दिख रहा होगा, DNS को भी आपको चेक मार्क लगा देना है। इतना चेक मार्क लगाने के बाद आपको यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करना है। अगर आपको क्लियरली नहीं दिख रहा, मैं एक बार फिर से दिखाता हूँ। नेटवर्क पर जाने के बाद DHCP जो आपको दिख रहा है उसको आपको चेक मार्क लगा देना है। IP address LAN cable के थ्रू वो ऑटोमेटिकली ले लेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका 50% जो काम है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। उसके बाद जो दूसरा ऑप्शन है दोस्तों प्लेटफॉर्म एक्सेस का, प्लेटफॉर्म एक्सेस में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि ऑफलाइन अभी शो हो रहा है। तो यहाँ पर आपको online शो करने के लिए क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। ये वेरिफिकेशन कोड का आप ध्यान रखिएगा, ये आगे कहीं ना कहीं यूज़ होगा, तो ये वेरिफिकेशन कोड आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर चेक मार्क करते ही आपको टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाएगा। टर्म्स एंड कंडीशंस को आप ओके कर दीजिए।
ओके करने के बाद दोस्तों ये जो इनेबल स्ट्रीमिंग इंक्रिप्शन जो आपको दिख रहा है, ठीक है, ये जो ऑप्शन दिख रहा है जिस पर चेक मार्क नहीं लगा है, इस पर अगर आप चेक मार्क नहीं लगाएंगे तो आप online स्ट्रीम नहीं कर पाएंगे उसको। तो आपको इसको भी चेक मार्क लगाने के बाद इसके ऊपर अप्लाई पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। ठीक है, तो आप जैसे ही अप्लाई पर क्लिक कर देंगे, ये आप देख सकते हैं ऑफलाइन का ही दोस्तों यहाँ पर स्टेटस जो है online हो चुका है। दोस्तों ये जो लेफ्ट सा-, लेफ्ट साइड वाला क्यू आर कोड है इसे हम यूज़ करेंगे, राइट साइड वाले को आप मत यूज़ कीजिएगा। लेफ़्ट वाला क्यू आर कोड हम यूज़ करेंगे। मैं एक बार फिर से आपको रिपीट करके बोल रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको आ जाना है अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, प्ले स्टोर पर आपको जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद I V M S four five double zero, I V M S forty five hundred एक ऐप है, ये आपको डाउनलोड करना है। ऑफिशियल ऐप दोस्तों शायद तक बंद हो चुकी है तो वो आपको यूज़ नहीं करना है। I V M S forty five hundred जो ऐप है ये आपको यूज़ करना है। मैं अभी एक बार फिर से आपको बता रहा हूँ। ऐप दोस्तों इंस्टॉल होते ही आपको ओपन कर देना है इसको। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे ये कुछ परमिशंस आपसे मांगेगा, परमिशंस को आपको अलाउ कर देना है। ओपन होते ही आपसे रीजन पूछेगा, तो यहाँ कॉन्टिनेंट आपको सिलेक्ट करना है। एशिया आप सिलेक्ट कर लीजिए, कंट्री बाद में सिलेक्ट हो जाएगा। ए, इंडिया एशिया यहाँ पर आ गया है, तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करके एंटर कर लेंगे। तो एक चाइनीज़ camera आपके लिए ऑटोमेटिकली वो कॉन्फ़िगर कर देगा, आपको उसको बिल्कुल नहीं छेड़ना है। आपको लेफ्ट हैंड टॉप पर जाना है, याद रखिए लेफ्ट हैंड टॉप पर जाना है। वहाँ पर आपको नॉट लॉग्ड इन दिख रहा होगा, तो ये जो नॉट लॉग इन दिख रहा है वहाँ पर आप आ जाइए। अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है तो आप अकाउंट बना लीजिए, अकाउंट वहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। जैसे कि मैंने पहले भी इसको यूज़ किया है तो मैं अपना यहाँ पर लॉगिन और पासवर्ड नॉर्मली डाल देता हूँ। दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो भी आप लॉगिन पासवर्ड क्रिएट करें या बना रहे हैं वो आपको याद रखना ही पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप भूल गए तो आप उसको शायद बाद में एक्सेस ना कर पाएँ, बहुत ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप चाहें तो मोबाइल फ़ोन या ईमेल के थ्रू भी बना सकते हैं, मेरा बना हुआ है। तो यहाँ पर होने के बाद आपको राइट हैंड टॉप पर जाना है, वहाँ पर एक प्लस दिख रहा होगा, उस प्लस पे क्लिक, क्लिक कर देना है। उस प्लस पे दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको आपके टीवी की स्क्रीन पर जहाँ भी आपने camera को लिया है वहाँ पर आपको जाना है वापस से कॉन्फ़िगर में। कॉन्फ़िगर में जाने के बाद दोस्तों जो अपना नेटवर्क का ऑप्शन था, नेटवर्क के ऑप्शन पर आपको चले जाना है। नेटवर्क के ऑप्शन के बाद जो एक्सेस वाला हमारा सेकंड ऑप्शन था, प्लेटफॉर्म एक्सेस वाला, उस पर आपको चले जाना है। और मैंने आपको बोला था कि लेफ़्ट हैंड साइड वाला क्यू आर कोड हम स्कैन करेंगे, तो हम लेफ़्ट हैंड साइड वाला क्यू आर स्कैन कर रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों इतनी प्रोसेस होने के बाद वेरिफिकेशन कोड मांगेगा। मैंने आपको बोला था वेरिफिकेशन कोड आप ध्यान रखिएगा। तो वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद जैसे ही आप कंफर्म करेंगे आपका DVR यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब आप वन बाय वन एक एक camera के थ्रू अपने कैमरास को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे मेरे इसमें चार camera यूनिट है तो मैं वन बाय वन फिर camera टू सिलेक्ट करूँगा, फिर यहाँ पर थर्ड स्टेप पे जाके camera थ्री सिलेक्ट करूँगा और फोर्थ स्टेप पे जाके camera फोर सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर मेरे चारों के चारों कैमरे जो हैं online हो चुके हैं, मेरे मोबाइल फ़ोन पर online हो चुके हैं और जिनको मैं लाइव देख सकता हूँ किसी भी नेटवर्क से दुनिया में कहीं से भी किसी भी तरह से मैं इनको लाइव देख सकता हूँ, मुझे किसी भी तरह की यहाँ पर प्रॉब्लम फेस नहीं होती है। दोस्तों अगर कोई प्रॉब्लम फेस हो तो comment सेक्शन में ज़रूर बताएं।
दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।